ये वीडियो स्पेशली उनके लिए है जिनका किसी न किसी बैंक में अकाउंट है। अगर आपका बैंक में अकाउंट है तो लेट सवेर आपको scholarship, पेंशन या कोई सरकारी पैसे की ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी जो आपके अकाउंट में आए या आने वाला हो, तो इस वीडियो को आपको ज़रूर देखना है, क्योंकि यदि आप इसकी जानकारी नहीं रखते हैं तो आपका जो पैसा है गवर्नमेंट के तरफ से जो आ रहा है वह कहीं ना कहीं यू आई डी फेल होने की वजह से आपका दिक्कत हो सकता है, यानी कि dbt की समस्या आपके खाते में हो सकती है। तो बैंक खाता आधार कार्ड से लिंक है कि नहीं, ये कैसे जाने अपने मोबाइल से घर बैठे ही। आधार जो है एनपीसीआई से लिंक है कि नहीं, ये कैसे जाने। आखिर एनपीसीआई क्या है, dbt क्या है, AEPS क्या है और इसे बैंक खाते में कैसे लगवाएं। कुछ लोग कहते हैं कि आधार को सीडिंग करा लीजिए, कुछ लोग कहते हैं आधार को मैपिंग करा लीजिए, कुछ लोग कहते हैं dbt को मैपिंग करा लीजिए, कुछ लोग कहते हैं एनपीसीआई लगवा लीजिए। ठीक है, तो ये तमाम जितने भी टेक्निकल वर्ड हैं सब कुछ आसान भाषा में आपको हम बताने वाले हैं। सबसे पहले आपको जानकारी होनी चाहिए एनपीसीआई की। ठीक है, एनपीसीआई आखिर क्या है एनपीसीआई? तो एनपीसीआई एक प्लेटफॉर्म है, इसे टेक्निकल वर्ड में अम्ब्रेला प्लेटफॉर्म भी बोलते हैं। कहने का मतलब ये है एनपीसीआई एक ऐसी संस्था है, एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसके माध्यम से बहुत सारी सुविधाएं कस्टमर को दी जाती हैं, बैंक से बैंक को भी दी जाती हैं। हमें जो आज जानना है एनपीसीआई के बारे में, हमें दो चीज़ों से बेसिकली मतलब है, वह एक dbt और AEPS। मतलब हमारे खाते में दो तरह से सुविधा शुरू होती है जब हम आधार लिंक कराते हैं, तो या तो dbt या तो AEPS या तो दोनों होता है। ठीक है, और कहीं-कहीं केवल आधार नंबर डाल देते हैं बैंक में जो कर्मचारी होते हैं और दोनों ही सुविधा आपको नहीं मिलती है। तो dbt क्या है, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र, यानी कि सरकारी जो भी पैसा होगा, चाहे वो पेंशन हो, scholarship हो, कोई भी गवर्नमेंट का योजना का पैसा हो, वह dbt सुविधा ऑन रहेगा तो ही आपके अकाउंट में आएगा। अब ये कैसे जाने dbt ऑन है कि नहीं, वो भी मैं आगे आपको बताऊंगा। अब AEPS के बारे में जान लेते हैं। आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम, मतलब आप कहीं भी थंब लगा करके, फिंगर लगा करके अपने पैसे निकाल रहे हैं या पैसे आधार टू आधार ट्रांसफ़र करा रहे हैं, तो उसमें AEPS का बड़ा रोल है। अगर आपके खाते में ये वाली सुविधा ऑन की गई है तो ही जा कर के आप फिंगर लगा के पैसे निकाल पाते हैं। जब आप फिंगर से पैसे नहीं निकाल पाते हैं और बैंक जाते हैं और वहाँ जा कर के बोलते हैं सर कि हम अंगूठा पैसा नहीं निकाल पा रहे हैं, तो बैंक कर्मचारी आपका AEPS सुविधा ऑन कर देते हैं। तो एनपीसीआई क्या एक खाते में लग सकता है कि सारे खाते में? तो सारे खाते में एनपीसीआई लगेगा। अब एनपीसीआई में कई तरह की वैरायटी है ना, तो जिसमें आपने देखा AEPS DBT, AEPS आपके सारे खाते में हो सकता है, लेकिन dbt केवल केवल एक खाते में हो सकता है। सपोज दैट आपका एसबीआई में भी अकाउंट है, पीएनबी में भी है और ग्रामीण बैंक में भी है, ठीक है, जिसे आरआरबी बोलते हैं। तो क्या AEPS तीनों में चालू हो सकता है? तो बिल्कुल हो सकता है, तीनों में अंगूठा लगा के पैसे निकाल सकते हैं।
तो क्या डीबीटी तीनों में हो सकता है? तो नहीं हो सकता है, किसी एक में होगा। किस बैंक में आपका डीबीटी ऑन है वो भी आप आगे वीडियो में देखेंगे कैसे चेक करें कि डीबीटी किसमें ऑन है। ठीक है, तो आप जिस भी बैंक में लेटेस्ट डीबीटी ऑन कराएंगे उस उस खाते में ही आपका सरकारी पैसा आएगा। ठीक है, तो अभी मैं आपको बता दूं कि कैसे आप चेक कर पाएंगे कि डीबीटी हमारे खाते में है कि नहीं है और किस खाते में है। और यदि आप अपने दूसरे खाते में करवाना चाहते हैं दूसरे बैंक में, तो आप बैंक जा कर के सीधे एक लाइन में बोलेंगे, सर हमारा सरकारी पैसा जो आता है या आएगा वो हमारे इस खाते में आए, ऐसा कर दीजिए। तो वो आधार की मैपिंग डीबीटी कर ऑन कर देंगे, जिससे सरकारी पैसा आपके खाते में आ जाएगा। लेकिन कुछ लोग होते हैं, जाते हैं बैंक और बोलते हैं हमारा एनपीसीआई से लिंक कर दीजिए। तो एनपीसीआई में कई प्लेटफॉर्म है, तो आपको ये बात ज़रूर अपनी बतानी है कि आपको समस्या क्या है। ठीक है, तो आपने अब समझ लिया होगा डीबीटी क्या है, AEPS क्या है, एनपीसीआई क्या है। अब हम लोग जानते हैं कि कैसे चेक करें कि हमारा बैंक खाता डीबीटी से मैपिंग है कि नहीं। तो चलिए बताते हैं। चलिए चलते हैं गूगल पे और सबसे पहले यहाँ लिखते हैं आधार। तो जैसे ही आधार लिखेंगे आधार की वेबसाइट आ जाएगी। आधार के वेबसाइट पे पहले पहले लिंक पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे लैंग्वेज पूछेगा, आपका जो भी लैंग्वेज आपको चूज़ करना हो चूज़ कर लीजिए। ठीक है, मैं इंग्लिश चूज़ कर लेता हूँ। इंग्लिश हमने चूज़ कर लिया है। अब जैसे ही इंग्लिश चूज़ करेंगे यहाँ पे आपको तीन डॉट दिखेगा। ठीक है, चाहे आप मोबाइल में लैपटॉप में कहीं भी चला रहे होंगे, लैपटॉप में चला रहे होंगे, हो सकता है ये सारी सुविधाएँ यहाँ दिख रही हों, सारे ऑप्शन। ठीक है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे इसमें आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा आ, माई आधार का। ठीक है, इसमें आपको इस पर आपको क्लिक करना है माई आधार पे। चलिए माई आधार पे क्लिक करते हैं। माई आधार पे क्लिक करने के बाद आपको आ जाना है यहाँ पे आधार सर्विस में। ठीक है, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे आधार सर्विस, आधार सर्विस पे आपको क्लिक करना है। चलिए आधार सर्विस पे हमने क्लिक कर लिया। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा इसको नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल तब तक करना है जब तक कि आपको ये वाला ऑप्शन न दिख जाए जहाँ पे लिखा हो आधार लिंकिंग स्टेटस। ठीक है, इसमें आपको कहाँ क्लिक करना है, तो इसमें आपको क्लिक करना है check Aadhaar bank seeding status, कि आधार बैंक में सीड है कि नहीं डीबीटी के माध्यम से, ये ये बताता है वेबसाइट। ठीक है, तो चलिए इसको चेक करते हैं। इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करते ही आपसे आपका बारह अंकों का आधार और आपसे पूछता है ये जो कैप्चा कोड है यहाँ डाल देंगे। नीचे देखेंगे ओटीपी पूछ रहा होगा। ठीक है, सेंड ओटीपी पे जैसे क्लिक करेंगे मोबाइल पे ओटीपी जाएगा और वो ओटीपी जो है आपको यहाँ डालना होगा। तो चलिए इसको फटाफट करके आपको दिखाते हैं। तो हमने आधार नंबर डाल दिया है और यहाँ पे टिक लग गया कि आधार नंबर हमने सही डाला है और यहाँ पे हमने कैप्चा डाल दिया। अब सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। सकते हैं जैसे सेंड ओटीपी पे हमने क्लिक किया, ओटीपी सेंड कर दिया गया रजिस्ट्रेशन मोबाइल नंबर पे। अब हमें मोबाइल नंबर को चेक करना है ओटीपी आ गया या नहीं। ओटीपी हमने डाल दिया है।
अब हमें सबमिट पर क्लिक करना है। तो जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे तुरंत ही बताएगा कि आपका आधार जो है किस बैंक में लिंक है। तो जिसका मैंने चेक किया उनका बड़ौदा उत्तर प्रदेश ग्रामीण बैंक में लिंक है। आधार नंबर का चार डिजिट जो है यहाँ शो करेगा और आपका आधार सीडिंग एक्टिव है कि इनएक्टिव वो यहाँ शो करेगा। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं कांग्रेचुलेसन का मैसेज भी है, आपको हो सकता है मेल और मैसेज भी पहुँचा हो कि आपका आधार जो है चेक किया जा रहा है ओटीपी से। ठीक है, तो ये सारा आप चेक कर सकते हैं। जो भी लेटेस्ट आपने आधार सीड कराया होगा डीबीटी का ये चेक कराता है, मतलब जो बैंक यहाँ पे लिखा हुआ है बड़ौदा उत्तर प्रदेश ग्रामीण बैंक, आपका जो भी यहाँ बैंक लिखा हो उसी में आपका scholarship जाएगा या सरकारी पैसा पेंशन सब कुछ उसी बैंक में जाएगा, ऐसा आप मान के चलिए। आप संतुष्टि के लिए बैंक पे जा सकते हैं, सेम बैंक जो यहाँ शो कर रहा है वहाँ चेक करा सकते हैं कि हमारा डीबीटी ऑन है या नहीं। ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पे जो बैंक दिखा रहा है वो दूसरा बैंक शो करे, मैं दूसरे बैंक में अपना डीबीटी चाह रहा हूँ मतलब या चाह रही हूँ सरकारी पैसा या पेंशन, तो आप अपने बैंक जा कर के जिस भी बैंक में चाहते हैं पैसा है उस बैंक में आप जाकर बोल सकते हैं हमारा डीबीटी ऑन कर दीजिए। तो आधार लेकर के आपका डीबीटी ऑन कर देंगे, उसके बाद आप चेक करेंगे तो यहाँ पे चेंज दिखाएगा, अथवा आप अपने समझ लेंगे कि बैंक ने आपका सीडिंग कर दिया है।